प्यारे विद्यार्थियों, आज की हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम व्याकरण के बारहवां पाठ क्रिया का बुक Work करेंगे, अभ्यास कार्य करेंगे। हम यहाँ प्रश्न तीन और उसके बाद का बुक Work करेंगे। प्रश्न तीन, रिक्त स्थान की पूर्ति क्रिया के उचित रूप से कीजिए। यहाँ कोष्ठक में क्रिया दी हुई है, इस क्रिया के उचित रूप से रिक्त स्थान को भरना है। क है, वह बड़ी तेजी से पेड़ पर, यहाँ होगा चढ़ा, पेड़ पर चढ़ा, चढ़ से चढ़ा। ख है, स्पेन ने फुटबॉल का विश्व कप जीता, जीत से क्रिया का रूप बनेगा जीता। ग है, मुझे किसी काम से शिमला जाना है, यहाँ जाना, जाना का रूप बनेगा जाना है, मुझे किसी काम से शिमला जाना है। घ, बहादुर बच्चे किसी से नहीं डरते, डर का क्रिया रूप बनेगा डरते। अंग होगा गाय घास चरेगी, चर से चरेगी। घ है, शेर अपनी माद में सोएगा, सो है सो से सोएगा। छ है, पिछले एक घंटे से मूसलाधार पिछले एक घंटे से लगातार मूसलाधार वर्षा हो से हो रही है, पिछले एक घंटे से लगातार मूसलाधार वर्षा हो रही है। इसके बाद है चौथा, नीचे दिए शब्दों से नाम धातु क्रिया बनाइए। यहाँ नाम धातु क्रिया बनाना है। हाथ है, हाथ से हथियाना, अपना से अपनाना, साठ से सठियाना, दुहरा से दोहराना, रंग से रंगाना, लात से लतियाना, झूठ से झुठलाना और गरम से गरमाना। पांचवा है, क्रिया शब्दों को रेखांकित कर उस, उनका भेद लिखिए। यहाँ जो क्रिया शब्द हैं रेखांकित करना है और भेद भी लिखना है कि कौन सी क्रिया है। क है, साहिल कहानी सुनकर सो गया। यहाँ सुनकर, जो सुनकर यह पूर्वकालिक क्रिया है। यहाँ सो गया भी है, सो गया संयुक्त क्रिया है क्योंकि सो और गया दो क्रियाएं यहाँ है, इसलिए यह संयुक्त क्रिया है। लेकिन चूंकि मूल क्रिया को हमें देखना है तो यहाँ मूल जो क्रिया है वह है सुनकर, इसलिए सुनकर के नीचे रेखांकित करेंगे, सुनकर को रेखांकित करेंगे और लिखेंगे पूर्वकालिक क्रिया। मैंने आज आइसक्रीम खाई, यहाँ खाई, खाई सामान्य क्रिया है क्योंकि एक ही क्रिया है, सामान्य क्रिया। ग है, सुप्रिया को बतियाने की बुरी आदत है, यहाँ बतियाने, बतियाने नाम धातु क्रिया है। घ, माँ ने घर के आंगन में पौधा लगवाया, लगवाया प्रेरणार्थक क्रिया है, खुद काम न करके किसी और से काम करवाया जा रहा है तो यहाँ प्रेरणार्थक क्रिया है। अंग, सड़क की मरम्मत हो रही है, यहाँ हो रही है, तीन क्रियाएं आई हैं।
तो इसलिए यह संयुक्त क्रिया है। च है, प्रधानमंत्री ने लाल किले पर झंडा फहराया। यहाँ फहराया सामान्य क्रिया है। छह, सेठ जी ने बेटे के जन्मदिन पर मिठाई बंटवाई। बंटवाई प्रेरणार्थक क्रिया है। हमें सबको अपनाना चाहिए। यहाँ अपनाना, अपना से अपनाना बना है तो यह नाम धातु क्रिया है। इसके बाद छठवां देख लीजिए, पूर्वकालिक क्रिया का प्रयोग करते हुए एक वाक्य बनाइए। यहाँ दो सामान्य सामान्य वाक्य दिया हुआ है, सरल वाक्य दिया हुआ है। इस सरल वाक्य, दोनों सरल वाक्य को मिलाकर पूर्वकालिक क्रिया का प्रयोग करते हुए एक वाक्य बनाना है। रजत ने खाना खाया, एक सरल वाक्य, बाहर चला गया दूसरा सरल वाक्य है। इसे मिला के एक सरल वाक्य बनाना है, वो भी पूर्वकालिक क्रिया का प्रयोग करते हुए। तो जैसा आपको पता है पूर्वकालिक क्रिया में खाकर, आकर, जाकर, रहकर, कर जैसे शब्द लगते हैं। तो यहाँ रजत खाना खाकर बाहर चला गया, यहाँ होगा रजत खाना खाकर बाहर चला गया। इसके बाद है ख, मीता ने गाना गाया, सबका मन मोह लिया। एक वाक्य मीता ने गाना गाया, दूसरा है सबका मन मोह लिया। वाक्य बनेगा मीता ने गाना गाकर सबका मन मोह लिया। मीता ने गाना गाकर सबका मन मोह लिया। ग है बच्चा रोया, माँ से जिद करने लगा। तो होगा बच्चा रोकर माँ से जिद करने लगा, बच्चा रोकर माँ से जिद करने लगा। घ है दोस्तों ने फिल्म देखी, घर वापस आ गए। तो यहाँ दोस्तों ने, दोस्तों ने के साथ में पूर्वकालिक क्रिया नहीं लग सकती, इसलिए दोस्त फिल्म देखकर घर वापस आ गए। यहाँ जो दोस्त शब्द है वह बहुवचन के रूप में प्रयोग किया गया है। दोस्तों जैसे बहुवचन है, ऐसे यहाँ दोस्त भी बहुवचन के रूप में प्रयोग है। दोस्त फिल्म देखकर घर वापस आ गए। अंग है छात्रों ने परीक्षा दी, मैदान में खेलने लगे। तो यहाँ छात्रों ने के साथ में पूर्वकालिक क्रिया नहीं लग सकती, तो छात्र परीक्षा देकर मैदान में खेलने लगे। यहाँ छात्र बहुवचन के रूप में प्रयोग किया गया है, छात्र परीक्षा देकर मैदान में खेलने लगे। इसके बाद है चौ, भारतीय टीम ने मैच जीता, लोगों की प्रशंसा पाई। तो होगा उत्तर, भारतीय टीम ने मैच जीतकर लोगों की प्रशंसा पाई। भारतीय टीम ने मैच जीतकर लोगों की प्रशंसा पाई। इसके बाद है सातवां, नीचे लिखी क्रियाओं को सही जगह लिखिए। यहाँ कोष्टक में जितनी क्रियाएँ दी हुई हैं, इन्हें सही जगह लिखना है, यानी इनमें से कौन सी नाम धातु क्रिया है, कौन सी पूर्वकालिक क्रिया है, कौन सी प्रेरणार्थक क्रिया है, कौन सी संयुक्त क्रिया है, इसे लिखना है। नाम धातु क्रिया देखिए, हथियाना, बतियाना, अपनाना नाम धातु क्रिया है। पूर्वकालिक क्रिया, उठकर, हंसकर, अपनाकर। प्रेरणार्थक क्रिया, करवाया, लिखवाया, बनवाया। और संयुक्त क्रिया है, सो रहा है, गाता है, खा चुका। तो ये अभ्यास कार्य है पाठ बारह क्रिया का। मुझे पूरा विश्वास है आप इसे अच्छी तरह से समझ गए होंगे। आपकी पुस्तक में जो खाली जगह है वहाँ आप इसे लिख लीजिए और याद भी कीजिए। धन्यवाद।